क्या आपने भी लगाया है? सागवान तो हो जाए सावधान, ठंडी के मौसम में करे इस दवा का छिड़काव। नमस्कार सभी किसान भाइयों को shivashakti farming चैनल में आपका स्वागत है। आज हम एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हुए हैं सागवान के पौधे के बारे में। इस समय ठंडी का मौसम है और सर्द हवाएं चलती हैं। हमें सागवान के पौधे का विशेष ध्यान रखना चाहिए। पौधे में 10 दिन के अंतराल में साफ और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का छिड़काव करना चाहिए। साफ एक लीटर पानी में दो ग्राम और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन छह लीटर में एक ग्राम का छिड़काव पूरे पत्तियों पे करना चाहिए। जितने भी किसान भाई हाल में सागवान का पौधा लगाए हुए हैं, उन सब के पौधे में भी यह बीमारी आ सकता है। इससे बचने का एक ही उपाय है कि साफ और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन दवा का इस्तेमाल हर दस दिनों के अंतराल में करना चाहिए, जिससे हमारे पौधे का वृद्धि पर कोई असर नहीं पड़ेगा। धन्यवाद आपका। मिलते हैं अगले video में।